Hello everyone, Mohammad Sohail this side, welcome back to our channel Hyper Trade SB. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक हमारे फ्री telegram channel पे नहीं हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। आज मैं कुछ ट्रेड प्रोवाइड नहीं किया हूँ, ना मैं प्रीमियम ग्रुप में ट्रेड प्रोवाइड किया हूँ, ना मैं फ्री टेलीग्राम ग्रुप में ट्रेड प्रोवाइड किया हूँ, क्योंकि मैं अपडेट कर दिया था कि मैं हॉस्पिटल को जा रहा हूँ क्योंकि मुझे वायरल फीवर हुआ है दोस्तों। <clears throat> अभी आज कुछ ट्रेड प्रोवाइड नहीं किया, पर मार्केट में आज कई लोगों ने फर्स्ट हाफ में ही कमाया है, सेकेंड हाफ में कुछ भी नहीं कमाया। चाहे एक पोजीशन पुट बन रही है ब्रेक ब्रेकडाउन बन के, तो ये ब्रेकआउट तक जा रहा नहीं है, उसके बीच में ही ऊपर जा रहा है। अगर ये चलो ब्रेकआउट समझ के एंट्री लेंगे तो ब्रेकडाउन को ब्रेक नहीं कर रहा था, ऊपर नहीं जा रहा था। जो भी ट्रेडिंग चली है 11 बजे से पहले चली है, 11 बजे के बाद जो भी ट्रेडिंग चली है अच्छे से अच्छे लोगों ने लॉस खाया है आज के मार्केट में, चाहे वो इन द मनी पकड़े, एट द मनी पकड़े या डीप इन द मनी पकड़े, तो भी आज कई लोगों को लॉस हुआ है। और आउट ऑफ द मनी तो प्रीमियम मेल्ट होता ही रहा, इस वजह से मुझे सेकंड हाफ में पोजीशन बनता हुआ किधर भी नहीं दिखा। मैं 1 बजे तक पहले आ गया था, पर ट्रेड प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा था, पोजीशन नहीं बन रही थी, इसलिए मैं कुछ पोजीशन नहीं दिया। अभी फॉर, अ, नंबर प्रोवाइड करना भूल गया हूँ दोस्तों मैं, nine seven zero five three eight six nine six four. अगर आपको लर्निंग चाहिए मेरे से या सेशंस की कुछ क्वेरी है रिगार्डिंग प्रीमियम ग्रुप, आपको कुछ क्वेरी है तो भी आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो या व्हाट्सएप कर सकते हो, मैं डिटेल्स बता दूंगा। आज तो ट्रेड नहीं प्रोवाइड किया, पर कल का एनालिसिस क्या था? कल का एनालिसिस ये था, अगर ये अपने ब्रेकआउट को ब्रेकडाउन बना के उस पर क्लोजिंग देता है तो Nifty 50 के अंदर अपने पिछले ब्रेकडाउन लेवल्स तक का रैली देखने को मिलेगा। एक ये, दूसरा ये, पहले ब्रेकडाउन पे सपोर्ट, फिर रैली, उसके बाद यहां से जो इसका फाइनल ब्रेकडाउन है इसको ये ब्रेक करके प्रॉपर एंट्री नहीं दे रहा था, ब्रेक करके प्रॉपर एग्जिट नहीं दे रहा था। वो तो खैर छोड़ो, बात अलग है, पर आज तो सेकंड हाफ में कुछ ट्रेडिंग हुआ नहीं। पर कल के लाइव मार्केट में क्या है? कल के लाइव मार्केट में दोस्तों रेयर कंडीशंस होती हैं इस तरीके से ब्रेकडाउन्स पे सस्टेन करना, रेयर कंडीशंस कभी एक बार बनता है, वरना ब्रेकडाउन से मैक्सिमम अगर आप देखोगे तो फॉल ही होता है, ब्रेकडाउन से फॉल ही होता है मैक्सिमम। रेयर कंडीशंस होती हैं, इस जगह पे अच्छे से अच्छे लोग भी लॉस खाते हैं। तो अगर कल के लाइव मार्केट में ट्रेड करना है तो कहाँ पे करें? एक हमारा ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, एंड प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल भी है, इसके आगे कुछ ब्रेकडाउन लेवल्स नहीं है। अगर कल के लाइव मार्केट में ये ब्रेकआउट प्रोवाइड किया है, ये वाला ब्रेकआउट प्रोवाइड किया है, अगर कल के लाइव मार्केट में Nifty 50 इस ब्रेकडाउन लेवल्स को ब्रेक करके कैंडल क्लोजिंग दे रहा है, ओपनिंग करके कैंडल क्लोजिंग दे रहा है, 100% श्योर शॉट 18241 तक मार्केट जाएगा, 18241। और मार्केट को रिट्रेस करना है तो इन्हीं लेवल से रिट्रेस करना है, वरना इन्हीं लेवल से रिट्रेस करना है। अगर ये दो जगह से भी रिट्रेस नहीं हो रहा है तो मार्केट के अंदर कुछ पोजीशन ऊपर लेवल पे नहीं बनेगा। कल मैं मार्केट 100% पुट साइड देख रहा हूँ, put side, total put side देख रहा हूं मैं, मैं बाइंग के तरफ नहीं देख रहा हूं। अगर Nifty 50 ट्रेंड भी बना रहा है तो हम लोगों को एक डायरेक्ट ट्रेंड होना चाहिए। यहाँ पे डायरेक्ट ट्रेंड कुछ भी नहीं है, यहाँ पे एक बेकार पोजीशन लेके चल रहा है। और MACD में फाइनल क्लबिंग है 30 मिनट्स के हिसाब से, 1 आवर के अंदर सेलिंग चालू हो चुका है। 1 डे के अंदर Nifty 50 जो क्लबिंग दे रहा है बाइंग का, ये एक इम्प्रॉपर क्लबिंग है, यानी एक स्मॉल बाइंग के बाद हैवी सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा Nifty 50 में कल। अब जो भी होगा, मैं तो प्री मार्केट एनालिसिस का लेवल्स भी भेज देता हूं और लाइव मार्केट में ट्रेड भी प्रोवाइड करता हूं, तो कल आपको फ्री telegram channel में भी समझ में आ जाएगा और लग जाएगा, समझ में आ जाएगा और दिख भी जाएगा कि मार्केट का पोजीशन क्या है। और आज मैं जब एनालिसिस के लिए बैठा था दो बजे, एक बजे के बाद जब मैं आया था हॉस्पिटल से, तो मैं ब्रेकआउट ड्रॉ करके बैठ गया था। अगर इस यहाँ पे तो ब्रेकडाउन बन गया है, ब्रेकडाउन बनते हुए ब्रेकआउट को क्लोज कर रहा है तो 100% रैली यहाँ तक आएगी, ये आज होने वाला था, ठीक है। पर मार्केट में जो साइडवेज मार्केट अपने रेसिस्टेंस, प्रीवियस रेसिस्टेंस लेवल पे पड़ा और अपने प्रीवियस रेसिस्टेंस लेवल का ट्रेडेड वैल्यू पे बैठा, हम लोगों को मार्केट पोजीशन नहीं बनाया। अभी यहाँ पे तो साइडवेज हो गया पूरा मार्केट, ठीक है, साइडवेज तो मार्केट हो गया। अब ये हो गया ब्रेकडाउन, ये हो गया दूसरा ब्रेकडाउन। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पहला ब्रेकडाउन ब्रेक नहीं किया, दूसरा ब्रेक नहीं किया। और अगर ये इस जगह पे जाता तो पब्लिक को मालूम है कि ब्रेकडाउन यहाँ पे 100% फॉल करेगा। तो मार्केट यहाँ पे जो सस्टेन कर रहा है, मार्केट के अंदर हम लोगों को कल फर्स्ट हाफ में रैली देखने को मिलेगी। अगर रिट्रेस चाहिए हमें तो 42,574 से रिट्रेसमेंट मिलेगा, या 42,540 से रिट्रेस मिलेगा, या हो सका तो कल कहीं पे भी न्यूट्रल पे होके 42,500 से रिट्रेस करेगा। अगर नहीं पोजीशन इसे बाइंग देनी है तो इसे इस ब्रेकडाउन लेवल तक जाना होगा, जो ब्रेकडाउन लेवल पिछली बार टच करके आया। इस ब्रेकडाउन लेवल को ब्रेक करेगा तो मार्केट को मैं 43,500 के पास देख रहा हूं। मैं आपको आज की डेट पे बताता हूँ, 43,500 के पास देख रहा हूँ।
अगर मार्केट ये लेवल ब्रेक नहीं कर पाया तो मार्केट में पोजीशन बाइंग की बनेगी ही नहीं। और मार्केट में जो ब्रेकआउट है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट है, दोनों ब्रेकआउट तक का इमीडिएट फॉल हमें देखने को मिलेगा। यहाँ अगर मार्केट ऊपर के लेवल रेसिस्टेंस लेवल को ब्रेक नहीं कर रहा है तो मार्केट में फॉल है। तो 30 मिनट्स के हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे तो MACD फाइनल क्लबिंग पे, पर ओवरसोल्ड के बाद प्रॉपर ओवरसोल्डिंग नहीं हो रहा है, जो साइडवेज लेके गया जानबूझ के। और दूसरा 200 EMA के नीचे क्लोजिंग है, तो कल 200 EMA के ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए थर्टी, थर्टी मिनट्स का कैंडल चार्ट, वरना जब तक पोजीशन नहीं बनेगा। एंड दोस्तों अभी के लिए मैं चलता हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक फ्री telegram channel पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। Thank you.